विश्कार दोस्तों स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रभा में तो दोस्तों आज में लेकर आई हूँ आपके लिए वो खबर जिसका आपको लंबे समय से इंतजार था जी हाँ CBSC ने डिक्लेर कर दिया है क्लास 12 का टम फर्स्ट का बोर्ड रिजर्ट CBSC ने अभी पिछले कुछ दिनों में ही तेंथ क्लास का बोर्ड रिजर्ट अपडेट किया था डिक्लेर किया था और आज एक घंटा पहले CBSC ने डिक्लेर किया है तीनों स्ट्रीम का क्लास 12 का टम फर्स्ट का बोर्ड रिजर्ट तो बिटा इसके साथ ही आपके दिमाग में होगा कि हम अपना result कैसे देख सकते हैं सबसे पहले इस news को confirm करते हैं तो यह देखिए यहाँ पर है NDTV की खबर जिसके अंदर वो कह रहे हैं कि result आ गया है Hindustime Times कह रहा है result आ चुका है और इसके बाद बिटा Times of India और आप लोगों के घर में भी बहुत सारे news channel चल रहे होंगे जो की बता रहे हैं कि cbsc का result आ गया है अब result कहाँ पर देखना है और कैसे देखना है तो इसके लिए सबसे बहले हम चलते हैं cbsc की main website पर तो बिटा हम आ गये हैं cbsc.government.in यानि की official website cbsc की और यहाँ पर अगर हम main website पर जाते हैं तो main website पर हम देखते हैं यहाँ पर कहीं पर भी class 12 के result के recording कोई भी update नहीं है अब हम result वाला interface यहाँ पर खोलते हैं तो अगर हम result वाला interface खोलते हैं तो यहाँ पर भी class 12 के result के बारे में कोई भी announcement cbsc ने नहीं की है तो अब students परिशान ना हो और वो अपना class 12 का result बिल्कुल उसी तरीके से देखेंगे जिस तरह से class 10 के देखा है यानि की contact करेंगे आप अपने school teachers से और वहां से देखेंगे आप अपना result तो दोस्तो आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी जानकारी अच्छी लगी होगी मेरी वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें जिससे की इस तरह क जानकारी लगादार आपको मिलती रहें